नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, हर महीने की तरह सितंबर का महीना कुंभ राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है, क्या क्या इसमें अच्छे और बुरे परिणाम निकल सकते हैं, किन किन तारीखों को हम सावधानी रखें और किन किन तारीखों में हमारे अच्छे काम होने वाले हैं, वो सारी जानकारियां देने का प्रयास कर रहे हैं। तो आइए, कुंभ राशि को इस महीने के अंदर पूरा सुंदर और सुखद परिणाम इसमें मिलेंगे, हर क्षेत्र के अंदर मिलेंगे, चाहे वो व्यापार का क्षेत्र है, चाहे वो परिवार का क्षेत्र है, चाहे वो स्वास्थ्य का क्षेत्र है, चाहे वो जो है नौकरी पेशे का क्षेत्र है, हर जगह पर अच्छे परिणाम मिलने वाले हैं। ये मैंने आपको मूलभूत बात बताई है, यानी इस महीने का सार मैंने आपको दिया है। लेकिन सत्रह तारीख से और तीस तारीख तक थोड़ी सी सावधानियां स्वास्थ्य के प्रति आपको रखनी है। इस समय पर स्वास्थ्य आपका गिर सकता है, कोई भी छोटी मोटी परेशानी आपको जो है आ सकती है। सूर्य का दान करें। सूर्य के दान का अभिप्राय, गेहूं का दलिया बना करके गुड़ उसमें डाल करके और गाय को दें। एक हफ्ते ये जब तक जितना दिन है सूर्यवार से यानी रविवार से स्टार्ट करके पूरे महीने के एंड तक ये कार्य आप करें तो आपका जो है पूरा का पूरा महीना ही सुंदर और सुखद निकल सकता है। तो आइए अब तारीखों की तरफ से अब आपको बताते हैं। एक और दो तारीख, तीन चार पाँच तारीख, ये कंटिन्यू पाँच दिन आपके लिए बहुत सुंदर और सुखद परिणाम देने वाले हैं, अच्छे परिणाम देने वाले हैं। इस समय पर आपको हर प्रकार का लाभ, हर प्रकार का सुख, हर प्रकार की प्रसन्नता आपको प्राप्त होगी। छः सात तारीख, इस समय पर ये थोड़ी सी चिंताजनक रह सकती है। चिंताजनक का अर्थ है कोई भी मन के अंदर उद्विग्नता बनी रहे, कुछ अनहोनी का भय जो है बना रहे, तो दूध, चीनी और चावल का जो है आप दान करें, ये समय आपका अच्छा निकल जाएगा। आठ नौ तारीख विशेष करके पढ़ने वालों के लिए बहुत बढ़िया है। इस समय अगर एग्जाम है या कोई इंटरव्यू है तो उसके अंदर आपको अच्छे परिणाम निकलने वाले हैं। दस, ग्यारह और बारह तारीख ये आपको संभलने की है, अर्थात कोई आपके व्यवहार के कारण से, कोई आपकी क्रियाकलाप के कारण से, कोई आपकी वाणी के कारण से कुछ ऐसा हो सकता है कि किसी के साथ कोई विवाद हो जाए, तो उससे बचने के लिए मौन रहना सबसे बढ़िया है। तेरह चौदह तारीख ये बहुत ही अच्छा परिणाम देने वाली है।
पति पत्नी के बीच, प्रेमी प्रेयसी के बीच, व्यापार के लिए, परिवार के लिए बहुत सुंदर है। लेकिन पंद्रह सोलह सत्रह तारीख ये जो है आपको स्वास्थ्य में थोड़ी सी गिरावट दे सकती है, तो उसकी जो है आपको विचार करना चाहिए या उसका जो है समाधान करना चाहिए। जो मैंने आपको पहले बताया, जो सत्रह तारीख से आपको करने का जो प्रावधान बताया वो पंद्रह तारीख से ही प्रारंभ करते हैं। इसके आगे चलते हैं तो पंद्रह सोलह सत्रह के लिए मैंने आपको बताया, इसमें आपको सावधानी की आवश्यकता है। अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस और चौबीस तारीख, ये सात दिन आपके बहुत अच्छे हैं। इस पूरे महीने के अंदर ये सात दिन ये हैं और पाँच दिन और हैं, जो आखिरी जो दिन हैं वो आपके बहुत बढ़िया गुजरने वाले हैं। बीच के अंदर केवल मात्र पच्चीस छब्बीस तारीख को आपको सावधानी की आवश्यकता है, उसमें कुछ नुकसान हो सकता है, कहीं इन्वेस्टमेंट इस समय पर ना करें। बाकी पूरी तीस तारीख तक आपके मौज ही मौज हैं, खूब आनंद आप लीजिएगा। बाकी और जानकारियों के लिए इन नंबरों पर संपर्क करके, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के, कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके और आप जो भी जानना चाहते हैं वो जान करके लाभ उठा सकते हैं। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. Devagya Sachchidanand Vashishtha ji से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगुलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि, राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. हमारी वेबसाइट है W W W dot Shree Vashishth dot com.